जय श्री राम, जय गौ माता, जय गोपाल। मैं महंत Dinesh Giri, Fatehpur Shri Budhgiri Ji Ki Madhi, राजस्थान से आपके समक्ष एक संदेश लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। मेरा आग्रह है आप ये वीडियो पूरा देखें और अपने अपने प्लेटफॉर्म पे इसको शेयर भी करें। मैं आपके समक्ष ये एक भाव लेकर के उपस्थित हुआ हूँ कि हम सब सनातनियों के लिए गौरव का दिन 22 जनवरी आ रहा है। उस दिन अपने आप को एक गर्व गौरव के भाव के साथ तीन काम अवश्य रूप से करने हैं, ये मेरा भाव है। मैं स्वयं भी करूंगा और आप सबसे भी आग्रह निवेदन प्रस्तुत करता हूं कि ये काम अवश्य करें। 22 जनवरी से पूर्व है तो अपने आसपास में जितने भी छोटे से बड़े मंदिर हैं उनकी हम पूर्ण रूप से साफ सफाई, श्रृंगार करना, लाइटिंग कलर करना, भगवान के विग्रह के श्रृंगार करना, चोला चढ़ाना आदि जितने भी हैं छोटे से छोटे मंदिर हैं उनकी सफाई हम 22 जनवरी से पूर्व करें। उसके बाद 22 जनवरी को पहले दिन रात्रि और 22 जनवरी को रात्रि भव्य अपन अपनी भाव अनुसार रोशनी से लेकर के प्रसाद से लेकर के अनेक प्रकार के आयोजन अपन मंदिरों में तो करें ही करें, लेकिन साथ में घरों में भी अपन उत्सव मनाएं। 14 वर्ष बाद में जब भगवान वापस Ayodhya जी आए थे तो दीपावली का त्यौहार अपने लिए स्थापित हुआ था, जो सबसे बड़ा त्यौहार वर्तमान में है। अभी 500 वर्ष बाद में भगवान वापस अपने स्वयं के मंदिर में प्रतिष्ठित हो रहे हैं, इसलिए अपन 22 जनवरी का दिन दीपावली से भी बढ़ कर के त्यौहार अपने घरों में मनाएं, ये मेरा आग्रह है। तीसरा भाव जो है वो ये है कि भगवान श्री राम का गौरव Ayodhya जी में राम मंदिर के साथ अपने को पुनर्स्थापित मिल रहा है। इसका सबसे प्रमुख जो भाव रहा है, मैंने मेरी बुद्धि के अनुसार जो समझा वो ये है एकता का। एकता का भाव जब बना, एकता बनी सनातनियों में, भगवान राम के भक्तों में, तो हमको वा-, मंदिर वापस मिला। इसलिए हम सबका एक संकल्प होना चाहिए 22 जनवरी के बाद में कि मैं प्राण जाए पर वचन ना जाए, रघुकुल रीत सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन ना जाए। एकता का भाव, समरसता का भाव संकल्पित हम 22 जनवरी को अवश्य रूप से करें। ये एक मेरा संदेश समझो, भाव समझो, प्रेम का आग्रह समझो कि 22 जनवरी का उत्सव प्रत्येक व्यक्ति से लेकर के प्रत्येक घर परिवार तक हो। साथ में जितने भी आसपास में जो मंदिर हैं उनकी हम साफ सफाई करें और उस मंदिर में भी उत्सव उस दिन अपन अच्छे से मनाएं और एकता का भाव अपन अवश्य लेकर के आएं, ताकि 22 जनवरी को राम मंदिर की प्रतिष्ठा के साथ ही भारत का वैभव, अखंड भारत की कम-, कल्पना, हिंदू राष्ट्र की कल्पना और राम राज्य की स्थापना हम सबको मिलकर करनी है। वो जब भी संभव होगी जब हम तमाम हिंदू राष्ट्रवादी भारतीय लोग एक होंगे। एक होंगे तो सब कुछ काम नेक होगा। जय गौ माता, जय गोपाल, जय श्री राम।